नमस्कार दोस्तों, यह है hero की new glamour xtec 125। Hero ने glamour xtec को न्यू लॉन्च किया है मोबाइल ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, जीपीएस और भी कई सारे फीचर्स के साथ। glamour xtec में क्या-क्या नए फीचर्स दिए हैं, क्या-क्या बदलाव किए हैं। अब इसकी कीमत भी नॉर्मल glamour से चार से पाँच हज़ार रुपये बढ़ गई है। इसकी नई ऑन रोड कीमत कितनी है, माइलेज कितना है और glamour xtec ड्रम और डिस्क दो वेरिएंट में आती है, दो कलर ऑप्शन के साथ लॉन्च हुई है। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर इसका जो वाइजर है वो भी फुली चेंज हो चुका है और इसके ऊपर विंडशील्ड का जो ग्लास है जिसके ऊपर hero का थ्री डी में लोगो दिया है और इसके वाइजर के साइड में मैट फिनिश मिल जाती है ग्रे कलर की और नीचे की साइड में ब्लू कलर का स्टिकर दिया है। और यहाँ पर आपको इंडिकेटर वही पुराने वाले मिल जाते हैं बल्ब के साथ और इसकी जो हेडलैम्प है वो फुली चेंज हो चुकी है। अब इसमें आपको फुली एलईडी डीआरएल्स मिल जाती हैं और यहाँ पर आपको फुली एलईडी लाइट देखने को मिल जाती हैं। इसमें आपको पहले बल्ब वाली लाइट मिलती थी, जैसा कि यहाँ से आप इसकी रोशनी को देख सकते हो। नाइट के लिए काफ़ी अच्छी रोड प्रेजेंस इस बाइक में आपको मिल जाती है। इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड को देख सकते हैं। इसके मडगार्ड के साइड में आईबीएस का लोगो दिया गया है और इसमें इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं और यहाँ पर 220 mm का डिस्क ब्रेक का डायमीटर दिया गया है और इसके सस्पेंशन के ऊपर एक रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है और यहाँ पर अस्सी सौ अठारह का टायर साइज दिया गया है। इसमें सी एट कंपनी के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और ब्लैक कलर के शानदार एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इसके एलॉय व्हील्स के ऊपर ब्लू कलर की स्ट्रिप दी गई है जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही है। इसके सस्पेंशन की बात करें तो टेलीस्कोपिक फोर्क टाइप के सस्पेंशन दिए हैं जिसमें 120 mm का ट्रेवल मिल जाता है। अब इसके सबसे बड़े बदलाव की बात करें तो इसका जो मीटर कंसोल है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है। पहले एनालॉग और डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल आता था, तो अब इसमें फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल दिया है और यहाँ पर engine malfunction light, turn signal indication light और I three S की इंडिकेशन लाइट दी गई है और इसके साइड में गियर की न्यूट्रल लाइट और यहाँ पर साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट और मेन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट दी गई है। और यहाँ पर एक नया फीचर्स भी मिल जाता है, गियर पोजीशन इंडिकेशन लाइट भी मिल जाती है जो आपको महंगी महंगी बाइकों में भी नहीं मिलती है। यहाँ पर जो है और किलोमीटर पर आवर की स्पीड और यहाँ पर किलोमीटर की रीडिंग दी गई है और यहाँ पर फ्यूल की रीडिंग दी गई है और यहाँ से आप आरपीएम की लिमिट को देख सकते हैं और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर मिल जाता है और इसमें आप रियल टाइम माइलेज भी देख सकते हैं कि कितने किलोमीटर का माइलेज दे रही है और यहाँ पर कैलेंडर और वॉच भी दी गई है। और इसके ट्रिप टू से एडजस्ट करें तो यहाँ पर आपको ट्रिप टू का ऑप्शन मिल जाता है और इसमें आपको एक नया फीचर्स भी मिल जाता है मोबाइल ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का। अब आप इसको मोबाइल से कनेक्ट करके आप इसके सभी फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हैं और इसमें आपको जीपीएस लोकेशन भी इनेबल कर सकते हैं और यहाँ पर आपको इको मोड भी मिल जाता है। ओवरऑल इसके जो फीचर्स हैं वो मुझे काफ़ी अच्छे लगे और बाइक के मुकाबले। और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की हैंडल बार रॉड दी गई है और इसके साइड मिरर आपको वही पुराने वाले मिल जाते हैं जो आपको 100 मिलियन एडिशन और ब्लेज एडिशन में मिलते हैं। यहाँ पर passing switch, low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच दिया है। और इसके नए फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। पहले इसमें आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट नहीं मिलता था।
और यहाँ से आप अपने मोबाइल को कनेक्ट कर सकते हैं। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर I three S का स्विच और सेल्फ का स्विच दिया गया है दोस्तों। इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसका जो बॉडी कलर और जो ग्राफिक्स और स्टिकर पूरे के पूरे चेंज कर दिए हैं और नीचे की जो थीम है वो ब्लैक कलर की दी गई है और ये जो इसका जो कलर है वो मैट ग्रे कलर का दिया गया है। इसके फ्यूल टैंक के ऊपर glamour का थ्री में लोगो दिया है, पहले इसमें थ्री में लोगो नहीं मिलता था। और यहाँ पर वाइट कलर का ग्राफिक्स और ब्लू कलर की स्ट्रिप दी गई है और इसके बैटरी पैनल पर भी ब्लू कलर की स्ट्रिप, I three S का लोगो और प्रोग्राम्ड एफ आई की बैजिंग मिल जाती है, जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही है। और इसके पीछे वाले टायर के साइज़ की बात करें तो सौ अस्सी अठारह का टायर साइज़ दिया है। इसमें सीएट कंपनी के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और यहाँ पर five step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसको आप फाइव टाइम्स के लिए एडजस्ट भी कर सकते हो। और यहाँ पर आपको रियर ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, जो कि इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम दिया है। इसकी पीछे वाली जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो भी काफ़ी इफेक्टिव बना दी है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसका जो रियर वाली जो ब्रेकिंग सिस्टम का जो डायमीटर है वो 130 mm का दिया गया है। और यहाँ पर आपको मैट फिनिश में ग्रे कलर का ग्रैब हैंडल मिल जाता है और इसके ऊपर hero का स्टिकर दिया गया है। इसके पीछे की साइड में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। इसकी जो टेल लैंप है वो भी बल्ब वाली दी गई है और यहाँ पर इंडिकेटर भी आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं और इसके नीचे की साइड में रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। इसके साइड की तरफ चलें दूसरी साइड में तो यहाँ भी आपको hero का स्टिकर देखने को मिल जाता है और यहाँ भी आपको I three S का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर प्रोग्राम डेफाई की बैजिंग दी गई है और ब्लू कलर की स्ट्रिप दी गई है। और इसकी जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है वो 10 लीटर की दी गई है। इसके पीछे की साइड में ब्लैक कलर का कंपनी फिटेड साडी गार्ड दिया गया है और इसके ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स के ऊपर ब्लू कलर की स्ट्रिप दी गई है, जिसके ऊपर glamour की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। और इसके चैनसेट कवर की बात करें तो प्लास्टिक का चैनसेट कवर मिल जाता है, जो कि बिल्ड क्वालिटी में काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है और यहाँ पर साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। और इसके साइड स्टैंड के ऊपर इंजन कट ऑफ का सेंसर दिया गया है, जो कि एक नया फीचर्स है इस बाइक में। और यहाँ पर आपको पाँच गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है hero की ब्रांडिंग मिल जाती है इसके इंजन के ऊपर। और यहाँ पर आपको सिंगल हॉर्न मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है लेग गार्ड नहीं मिलता है, कंपनी फिटेड। इसके इंजन और पावर की बात करें तो 125 सीसी का air cooled four stroke two valve B S six fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 10.87 पीएस की, 7500 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.6 एनएम का 6000 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 123 केजी और इसमें आपको बैंक एंगल सेंसर भी मिल जाता है। अगर आपकी बाइक गिर जाती है तो इसका जो इंजन है वो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। यहाँ से आप इसके इंजन को देख सकते हो। इसके इंजन के ऊपर hero की ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पर इंजन ऑयल फिल्टर और इंजन ऑयल कैप दिया गया है। यहाँ पर ब्रेक पैड और 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है और इसके इंजन के हेड के ऊपर एक सेंसर दिया गया है।
और जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इस बाइक में आपको दो लीटर पेट्रोल रिजर्व करके रखना पड़ेगा। और इसके इंजन के हेड के ऊपर एक स्पार्क प्लग दिया गया है और यहाँ पर एक ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके कैटेलिटिक कन्वर्टर को देख सकते हो जो कि मैट ब्लैक फिनिश में दिया गया है और जिसके ऊपर नीचे की साइड भी आपको प्लेट देखने को मिल जाती है। यहाँ भी आपको सेफ्टी फीचर्स का ध्यान रखा गया है। और इसका जो एग्जॉस्ट है वही पुराना वाला दिया गया है जिसके ऊपर ब्लैक कलर की एक मेटल की प्लेट लगाई गई है। और इसका जो एग्जॉस्ट है वो काफ़ी मस्कुलर सा बनाया गया है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिज़ाइन को देख सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके इंजन की और इसके एग्जॉस्ट के साउंड की। तो सबसे पहले मैं आपको इसका इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूँ। जैसा कि बाइक स्टार्ट हो चुकी है तो यहाँ से आप इसके इंजन का साउंड सुन सकते हैं। तो आपको इसके इंजन का साउंड कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसका जो इंजन है वो काफ़ी स्मूथ और काफ़ी रिफाइंड इंजन है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का साउंड भी सुन सकते हो और नोट भी कर सकते हो दोस्तों। जैसा कि इसका जो इंजन है वो काफ़ी ज़्यादा साइलेंट दिया गया है। इसके माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 60 से पैंसठ किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो। तो अब मैं बात करूँ इसकी ऑन रोड प्राइस की, तो glamour xtec के डिस्क वेरिएंट की ऑन रोड कीमत है एक लाख एक हज़ार दो सौ रुपये। ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है Cynosure Hero Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का ऑन रोड प्राइस पूछना चाहते हैं तो आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें।